महिला एवं बाल विकास विभाग और एनआरएचएम ने कार्यरत आशा सहयोगिनियों और ग्राम साथिनों को भारत सरकार और राज्य सरकार द्वारा दिए गए कार्यों को सफलतापूर्वक पूरा करने के बावजूद पर्याप्त मानदेय नहीं दिया जा रहा। आशा सहयोगिनियों और ग्राम साथिनों ने सोमवार को जिला कलेक्टर को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपकर मानदेय बढ़ाने के साथ साथ स्थायी करने की मांग की और स्थायी होने तक आशा सहयोगिनियों और साथिनों को श्रम कानून के तहत दस हजार रुपए दिलाने की मांग की गई। केंद्र सरकार द्वारा आंगनवाड़ी कार्यकर्ता सहायिका और महिला एलएस भर्ती में 50 प्रतिशत आरक्षण दिया है। ठीक इसी तरह राजस्थान सरकार भी ग्राम साथिनों और आशा सहयोगिनियों को एएनएम और एलएस भर्ती में 50 प्रतिशत आरक्षण दिलाए। आशाओं को दी गई नीली साड़ी का रंग बदला जाए।
हमें सरकारी कर्मचारी घोषित किया जाए, है ना। दूसरी मांग ये हमारी कि हमारी जो ये जो ड्रेस दी है है ना, वो फोर्थ कर्मचारी की है और काम तो हमसे मतलब फर्स्ट उसका कराया जाता है। तो ये दूसरी मांग है हमारी कि हमारी जो ड्रेस है वो चेंज करें। तीसरी मांग ये है कि हमारे जो जो अपने मंत्री हैं उन्होंने कहा था कि हम लोग को ट्रेनिंगें जो दी गई हैं तो वो नर्स के आधार पे दी गई हैं। तो हमको भी उन्होंने कहा था कि आपको भी कुछ परसेंटेज नर्स के जब पद निकलेगा तो उसके अंदर हमको भी आरक्षण दिया जाएगा, तो वो भी अभी तक के नहीं दिया गया है।
सोमवार को होमगार्ड्स ने अपने नियमितीकरण की मांग को लेकर रैली निकाली और कलेक्टर पर प्रदर्शन किया। होमगार्ड्स ने जयपुर कूच से पहले जिला कलेक्टर को अपनी मांगों के संबंध में ज्ञापन दिया और जयपुर में होमगार्ड पर हुए लाठीचार्ज में दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। होमगार्ड को पुलिस कांस्टेबल के समान वेतन और नियमितीकरण की मांग कर रहे होमगार्ड्स ने सोमवार को आजाद पार्क में सभा की और बाद में रैली के रूप में कलेक्ट्रेट पहुंचकर प्रदर्शन किया।
हमारा बहुत अमानवीय शोषण हो रहा है पूरी तरह से, बहुत ज़्यादा। तो इस बात से जवान बहुत त्रस्त हो चुके हैं।
बहुत निवेदन विनतियाँ, बहुत ज़्यादा लोगों ने, सारे जवानों ने मिलकर के इसके लिए लेटर पहुँचाया, मैडम से विनती करी सीएम साहिबा से, लेकिन ये लोग कुछ भी नहीं कर रहे हैं हमारे लिए। एक आदमी वर्दी पहनने के बावजूद भी आज वो उस वर्दी के बिल्कुल भी अपने आप पर वो अपनी कर्मठता नहीं दिखा पाता है, क्योंकि उसको कभी हमारे जवान कहीं पर मजदूरी कर रहे हैं, कहीं पर ऑटो रिक्शा चला रहे हैं, कहीं पर क्या काम कर रहे हैं, इतनी दयनीय स्थिति उनके परिवार की। मात्र साल में कोई तीन से चार ड्यूटी कर पाते हैं और बिल्कुल आगे का महीना उन्हें बाकी का पूरा साल अपनी खुद की मेहनतों से निकालना पड़ता है। और इस दौरान जब सरकार कोई इमरजेंसी लागू करती है कि हमें चुनाव में भेजना है, उससे कुछ करना है, तो उसके लिए वो हमें पूरी तरह पाबंद करती है कि आप लोगों को जाना ही पड़ेगा और अगर नहीं जाओगे तो हमें हमारे खिलाफ एक्शन की हमें धमकी दी जाती है और ऐसे कार्रवाई होती है हमारे खिलाफ में। तो बहुत ही अमानवीय व्यवहार है हमारे साथ में किया जा रहा है, जिसको केंद्रीय और राज्य मानवाधिकार आयोग ने इस बात को सही दे रहा है कि इनका मेहनताना मजदूरों से भी कम है, इसलिए हम अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं।
होमगार्ड्स की मांग है कि जब उनकी ड्यूटी पुलिस जवानों के समान ही है तो फिर उन्हें समान वेतन क्यों नहीं दिया जा रहा। जयपुर में होमगार्ड्स पर हुए लाठीचार्ज से गुस्साए होमगार्ड्स कलेक्टर गौरव गोयल को ज्ञापन देने के बाद जयपुर कूच कर गए।